Hello friends, welcome and welcome back to my new video. और आज की वीडियो जो है मीशो साड़ी हॉल पे होने वाली है, सभी साड़ियाँ आपके ही रिक्वेस्ट पे होने वाली, उन्हीं का रिव्यू मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। हमेशा की तरह ऑनेस्ट रिव्यू देने वाली हूँ कि किसे आपको खरीदना चाहिए, किसे नहीं खरीदना चाहिए, किसकी क्वालिटी अच्छी है या प्राइस के अकॉर्डिंग कैसी है, सब कुछ डिटेल में बताती हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। I hope कि आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। और इन सारे पार्सल को जो मैंने अभी तक ओपन नहीं किया है, आपके सामने ही अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ। सभी मीशो के ही पार्सल हैं, जैसा मैंने पहले ही बता दिया था, और इन्हीं साड़ियों का मैं आपसे रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। चलिए बहुत ही ज़्यादा बातें ना करते हुए फटाफट से अपना वीडियो शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि इन सारे पैकेट्स में से वही चीज़ें निकलती हैं जो मैंने ऑर्डर की थी या फिर कुछ गोलमोल हो गया है। <laughs> पिछले वीडियो में मेरे साथ ऐसा हुआ था कि मुझे डिफरेंट प्रोडक्ट रिसीव हो गया था, जो मैंने ऑर्डर किया था मुझे नहीं मिला था, इसलिए मैंने ऐसा बोला। आजकल मीशो पे काफ़ी ज़्यादा स्कैम भी होने लगे हैं। तो फर्स्ट जो साड़ी है इसे पहले हम ओपन कर लेते हैं। काफ़ी कलरफुल पैकेट में रिसीव हुई है। बहुत से लोग तो ये कमेंट करते हैं मुझे तो ऐसे पैकेट में नहीं आती है। अरे भाई, मैंने भी मीशो से ही ऑर्डर किया है, मुझे क्या मालूम वो किस पैकेट में मुझे भेजने वाला है। बिल्कुल बहुत से लोगों के पास ये पैकेट आते हैं और कुछ लोगों के पास नहीं आते हैं। फटाफट से ओपन करते हैं और इसमें से निकलती है Banarasi silk saree. मैंने क्या ऑर्डर किया है मैं यहाँ साइड में पिक्चर लगा दूँगी, और मैंने सेम यही प्रोडक्ट ऑर्डर किया था और मुझे यही रिसीव हुआ है। फर्स्ट लुक की बात की जाए ना तो बहुत ही खूबसूरत लग रही है, मतलब जस्ट वाव लग रही है। देखते हैं कैसी है। ओ my God, shining देखिए फ्रेंड्स आप इस साड़ी की, कितना खूबसूरत शाइन के साथ है। और इसका जरी का जो वर्क है ना, एकदम प्रॉपर बनारसी सिल्क वाला जो गोल्डन वाला जरी वर्क का वर्क आता है ना, वही है। तो मैं इसकी आपको प्राइस बता देती हूँ कि कितने प्राइस में आपको ये साड़ी मिलने वाली है और इसमें कितने कलर ऑप्शन अवेलेबल है और इसकी प्राइस क्या है। <laughs> इस साड़ी की जो प्राइस है सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज़ है, काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में है। और इसमें आपको रेड, रानी एंड ग्रीन तीन कलर के ऑप्शन मिल जाएंगे। मैं आपको एक बार शो करती हूँ, ये तीन कलर के ऑप्शन आपको मिल जाएंगे और काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में ये साड़ी होने वाली। चलिए देखते हैं कि प्राइस के अकॉर्डिंग ये साड़ी कैसी है। तो फटाफट से हम इसे ओपन कर लेते हैं। शुरू करेंगे हम इसके आंचल पोर्शन से। ओ my God, मतलब जैसे जैसे ये साड़ी खुलती जा रही है मुझे उतनी ही ज़्यादा पसंद आती जा रही है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये है साड़ी, ये है इसका ब्लाउज़। ये ग्रीन कलर का इन्होंने इसमें ब्लाउज़ है। सबसे पहले आंचल में ही ब्लाउज़ अटैच है, इस तरह से बॉर्डर की डिटेलिंग मिल जाती है। और ये पूरा आपको नीचे के साइड में भी ब्लाउज़ में आपको बॉर्डर की डिटेलिंग इस तरह से मिल जाती है। और बहुत ही ज़्यादा कपड़ा इन्होंने ब्लाउज़ में दिया। मैं आपको, आपको रफली मेज़र कर, एक मीटर से ऊपर का फैब्रिक दिया हुआ है इन्होंने। एक मीटर से ऊपर का फैब्रिक आपको ब्लाउज़ मिल जाता है। तो बहुत ही आराम से डबल एक्सएल ट्रिपल एक्सएल तक का ब्लाउज़ इसमें बन जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। काफ़ी ज़्यादा दिया है। अब मैं दिखाती हूँ इसका आंचल पोर्शन, और ये है इसका आंचल, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और ये जो ग्रीन कलर है ना, बिल्कुल ना सैटन सिल्क का फैब्रिक है, बिल्कुल एकदम बहुत ही ज़्यादा शाइनिंग है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। सैटन सिल्क का फैब्रिक आपको मिलने वाला है।
और आप आंचल देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, कितना ज़्यादा जरी वर्क का काम है, पूरा डेंस में गोल्डन वर्क का काम आपको मिलने वाला है। मैं आपको बैक साइड से भी दिखा देती हूँ कि इसकी बिनाई कैसी है। बैक साइड से देखिए आप फ्रेंड्स, बिल्कुल भी कोई मेस नहीं है कि हाँ धागे फंस रहे हैं और एकदम आपस में उलझा हुआ है, कोई मैसीनेस नहीं है पीछे के साइड में भी। और ऊपर के साइड में आपको इस तरह से बॉर्डर की डिटेलिंग मिल जाए, ग्रीन एंड ये एकदम बैगनी कलर का जो कलर कॉम्बिनेशन है ना, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। कभी ये कभी ये बैगनी कलर लग रहा है, कभी मर्जेंटा टोन में आ रहा है, क्योंकि ना डुअल टोन है, बिल्कुल शाइनिंग करने पे ना इसका कलर आप देख सकते हैं, कहीं पे लाइट शेड आपको दिख रहा है, कहीं पे थोड़ा सा डार्क शेड दिख रहा है, तो लाइटिंग के हिसाब से इसका कलर चेंज हो रहा है। और लेकिन बहुत ही खूबसूरत कलर है, मतलब एकदम आई कैचिंग कलर आने वाला। आप किसी भी पार्टी फंक्शन में कैरी करेंगे ना इसको, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। नीचे के साइड में भी आपको इतना ब्रॉड सा ये ग्रीन कलर का बॉर्डर मिल जाता है। इस तरह से पूरी साड़ी बिल्कुल आई कैचिंग लुक की साड़ी है, बहुत ही खूबसूरत लग रही है। मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही। अब देखते हैं पहनने के बाद इसकी लेंथ कैसी आ रही है, इसका लुक कैसा आ रहा है और कितने हाइट तक के लोगों को ये आने वाली। मैं उसी में अभी आपको ट्राई ऑन में ही बताती रहूँगी कि कितने हाइट तक के लोगों को ये आने वाली। पूरी साड़ी आपको ऐसे ही मिलनी, एकदम पूरा लास्ट एंड तक जहाँ हम टक इन करते हैं ना, आप देखिए फ्रेंड्स वहाँ तक इन्होंने बॉर्डर की डिटेलिंग दी रखी है। पूरा कहीं भी इन्होंने कुछ भी प्लेन नहीं दिया। इस तरह से साड़ी बहुत ही अच्छी लग रही है। जैसे हाथ में जब हम कोई कपड़ा लेते हैं तो वो पता चलता है कि हाँ वो किस क्वालिटी का है। कपड़े की क्वालिटी बहुत ही अच्छी रखी है और एकदम डुअल टोन है। किसी भी पार्टी फंक्शन में आप इसे कैरी कर सकते हैं। यहाँ तक कि अगर आप इसे मेहंदी फंक्शन में कैरी करते हैं ना तो बहुत ही डिफरेंट लुक आएगा और बहुत ही खूबसूरत लगेगा, क्योंकि मेहंदी में ना ये ग्रीन कलर का तो बॉर्डर तो हो जाएगा, ग्रीन के साथ ये इन्होंने जो कलर कॉम्बिनेशन दिया है ना, जस्ट वाव है, मतलब बहुत ही प्यारी लग रही है। मुझे लगता है पहनने पर बहुत ही खूबसूरत लगेगी। चलिए फटाफट से इसे ट्राई ऑन करके देख लेते हैं और आप मुझे बताइएगा कि हाँ ये साड़ी पहनने के बाद कैसी लग रही है।
दोस्तों आप देख सकते हैं पहनने के बाद इसका लुक कैसा आ रहा है। मतलब इस साड़ी का ग्रे शाइनिंग बहुत ही खूबसूरत लग रही है। किसी भी पार्टी फंक्शन में आप इसे कैरी कर सकते हैं, फेस्टिवल में आप इसे पहन सकते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी। और मेहंदी फंक्शन में तो बिल्कुल अलग और यूनिक नज़र आने वाली है। लुक बहुत बहुत ही ज़्यादा प्यारा आ रहा था। पर्सनली मुझे ये साड़ी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है। इस साड़ी को जो फाइव फीट सेवन इंच तक के लोग आराम से कैरी कर सकते हैं, लेकिन जिनकी भी हाइट जो फाइव फीट सेवन इंच है वो विदाउट हील ही इसे कैरी कर सकते हैं। मेरी हाइट जो है फाइव फीट सिक्स इंच है और ये ग्रीन कलर का जो पोर्शन है वो तो मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था स्टार्टिंग के कि वो ब्लाउ ब्लाउज़ का कपड़ा है जो प्लेन आपको फैब्रिक नज़र आ रहा है। बाकी साड़ी पहनने के बाद बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही है और साड़ी की लेंथ भी बहुत ही अच्छी रखी इन्होंने। जब इसका ब्लाउज़ बन जाएगा ना, ब्लाउज़ बनने के बाद इसका लुक बहुत ही खूबसूरत आएगा। इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शन है, कोई भी कलर ऑप्शन आप ले सकते हैं। मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है, फुल पैसा वसूल मटेरियल प्रोडक्ट है।
चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट पार्सल को भी ओपन करके देख लेते हैं। फर्स्ट साड़ी देख के तो दिल ही खुश हो गया था, देखते हैं इसमें से क्या निकलता है। फर्स्ट साड़ी ने तो दिल ही जीत लिया था। चलिए फ्रेंड्स इसे भी ओपन कर लेते हैं और ये भी काफ़ी अच्छे से पैक होके आई है। अंदर भी जो एक और जिप वाला बैग है, आप देखिए फ्रेंड्स इस तरह से आपको जिप वाले बैग में ये साड़ी मिलती है। इसे मैंने येलो कलर में पिक किया है, अभी मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ।
बहुत ही खूबसूरत मस्टर्ड येलो कलर की साड़ी है। फर्स्ट इंप्रेशन की बात की जाए ना, फर्स्ट लुक की, तो ये भी साड़ी बहुत ही खूबसूरत लग रही है। अभी देखते हैं पूरी फुल डिटेल इसकी कैसी है ये साड़ी। और मैं साइड में पिक्चर यहाँ मेंशन कर दूंगी कि मैंने जो साड़ी ऑर्डर की थी वही मुझे रिसीव हुई है। इसकी खुशी अलग ही हो जाती है मीशो से जब अगर कुछ ऑर्डर करो ना, अगर आपने जो ऑर्डर किया है वही आपको मिल जाता है ना, तो उसकी खुशी अलग ही लेवल पर होती है। <laughs> तो ये है इसका आंचल पोर्शन। मैं इसकी प्राइस भी पहले आपको बता देती हूँ, इसकी प्राइस बता देती हूँ और इसमें कितने कलर ऑप्शन अवेलेबल हैं ये भी मैं आपको बता देती हूँ, ताकि इससे ना काफ़ी हेल्प हो जाती है। अगर आपको ये कलर नहीं पसंद आ रहा तो आप दूसरा कलर भी ले सकते हैं। One two three four, four colour option मिल जाएंगे। इसकी जो प्राइस है फाइव हंड्रेड नाइन्टी सिक्स रुपीज़ में हैवी एम्ब्रॉयडरी वाली साड़ी मिलने वाली है। तो और इसमें मजेंटा है, रेड है, ग्रीन कलर है और एक मस्टर्ड येलो तो मैं आपको शो ही कर रही हूँ। इतने सारे कलर ऑप्शन इसमें आपको मिलने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट से ओपन करते हैं। काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में है, तो सिक्स हंड्रेड के अंदर ही है ये साड़ी है। तो ये है इसका आंचल पोर्शन। आप देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से बॉर्डर की डिटेलिंग की गई है और पूरा साड़ी में एकदम जाल वर्क सा है आंचल है। बॉर्डर आप देखते पूरा जरी का काम है, गोल्डन जरी का से एम्ब्रॉयडरी की गई है। जो ये गोल्डन जरी का वर्क यूज़ किया गया ना, बहुत ही ज़्यादा चमकीला, वो पीला वाला गोल्ड नहीं, अच्छा वाला गोल्ड, मतलब इस मस्टर्ड पे ना ये वाला गोल्ड बहुत ही अच्छे से कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, लुक काफ़ी प्यारा आ रहा है। ये इसका पूरा आंचल है। आप देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आपको हेक्सागन हेक्सागन डिज़ाइन मिल जाती है और बीच में आपको इस तरह से बूटियाँ और फ्लावर की डिटेलिंग मिल जाती है। ये पूरी साड़ी है इस तरह से है। और ये है साड़ी, ये यहाँ से जहाँ पे हम कमर में अंदर की तरफ टक इन करते हैं। तो ये जो कपड़ा है फ्रेंड्स आप देख रहे हैं ना, कॉटन सिल्क। और यहाँ से ना साड़ी आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक आंचल खत्म होता है, मतलब ये वाला जो पोर्शन है पूरा आपको यहाँ पीछे से ऐसे आगे आएगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा लेंथ में इन्होंने दी हुई है। बाकी बाकी लुक कैसा आएगा पहनने के बाद ही पता चलने वाला है। और ये जो इसका फैब्रिक है ना, सिल्क काइंड का फैब्रिक है, एकदम सॉफ्ट वाला सिल्क है, समर में कंफर्टेबली आप पहन सकते हैं। और पूरा नीचे के साइड में आप देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आपको ये जाल वर्क वाली डिटेलिंग मिलने वाली, तिरछे तिरछे में आपको ये लाइनिंग मिल जाती, पूरा भरा हुआ साड़ी आएगा। मतलब सिक्स हंड्रेड में काफ़ी अच्छी एम्ब्रॉयडरी वाली साड़ी आपको मिलने वाली। इसमें और भी कलर ऑप्शन अवेलेबल हैं। लेंथ साड़ी की ठीक लग रही है। अब देखते हैं साड़ी की चौड़ान कितनी है। ट्राई ऑन में ही मैं आपको बताती हूँ कि कितने हाइट तक के लोगों को आने वाली है और पहनने के बाद इसका लुक कैसा आ रहा है, लेनी भी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए। वैसे एम्ब्रॉयडरी और की बात की जाए और साड़ी की फैब्रिक की क्वालिटी की बात की जाए तो अच्छी रखी है, प्राइस के अकॉर्डिंग अच्छी लग रही है। लेकिन चलिए फटाफट से ट्राई ऑन में देखते हैं कि कितने हाइट तक के लोगों को आने वाली है। लेकिन ट्राई ऑन से पहले फ्रेंड्स एक मिनट, मैंने इसका ब्लाउज़ भी आपको शो कर देती हूँ। ब्लाउज़ है ये इसका, इस तरह बॉर्डर की डिटेलिंग मिल जाती है। और ये है ब्लाउज़ का फैब्रिक है। ब्लाउज़ का फैब्रिक मुझे ठीक ही लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा भी नहीं है ना ही ख़राब है। अंदर की तरफ कॉटन की अस्तर लगानी पड़ेगी तभी आप इसे पहन पाएंगे। आप देख सकते हैं शाइनिंग है इस फैब्रिक में। ये चलिए फटाफट से इसका ट्राई ऑन देख लेते हैं।
और ये बहुत ही खूबसूरत मस्टर्ड येलो कलर की साड़ी पहनने के बाद इसका लुक कैसा आ रहा है आप देख सकते हैं। मैंने इसे ग्रीन कलर के ब्लाउज के साथ ही पेयर किया। आप चाहें तो रेड कलर के साथ भी कर सकते हैं, पिंक कलर के साथ भी कर सकते हैं, बैगनी कलर के साथ भी कर सकते हैं, या फिर इसी का मस्टर्ड येलो कलर का ब्लाउज के साथ भी इसे पेयर किया जा सकता है। आप देख सकते हैं पूरा जाल वर्क वाली साड़ी आएगी।
और पहनने के बाद इसका लुक काफ़ी अच्छा आ रहा है। मैंने इसे चोकर नेकलेस के साथ स्टाइल किया गया है। साड़ी की जो लेंथ है इन्होंने ठीक रखी, लेकिन साड़ी की जो चौड़ान है वो कम है। जिनकी भी हाइट जो फाइव फीट फाइव इंच या उससे कम है वही साड़ी को कैरी कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं पीछे के साइड में यहीं तक बस ये बॉर्डर आने वाला है, ये जो पूरा जाल जैसा आपको आंचल में दिख रहा था। और पीछे के साइड में भी जो नीचे जो बॉर्डर दिखता है ना, जहाँ पे आप देख सकते हैं जहाँ मैं इशारा कर रही हूँ, वो उतना दूर फैब्रिक आपको प्लेन मिलने वाला, वहाँ पे बॉर्डर की डिटेलिंग नहीं आएगी। इस तरह से ओवरऑल इस साड़ी का लुक आने वाला है।
अब इस पार्सल को भी ओपन करके हम देख लेते हैं कि इसमें से भी वही निकले जो मैंने ऑर्डर किया था। अभी तक तो कुछ भी स्कैम नहीं हुआ है, <laughs> मतलब पैसे नहीं वेस्ट हुए हैं, नहीं तो कुछ का कुछ आ जाता है तो बहुत दिक्कत हो जाती है। ओ my God, इसमें भी सेम वही मिला है जो मैंने ऑर्डर किया था और उसकी पिक्चर मैं यहाँ साइड पे लगा दूँगी। मैंने यही साड़ी ऑर्डर की थी और यही मुझे रिसीव हुआ है। तो चलिए फटाफट से इसे ओपन कर लेते हैं। नेवी ब्लू कलर में मैंने इसे पिक किया है। पूरा जाल वर्क वाली साड़ी है, लेकिन देखते हैं खोल के मैं इसका पूरा डिटेल आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले हम इसका आंचल पोर्शन से ही स्टार्ट करेंगे। इसमें एक पेपर पड़ा हुआ है, पहले मैं उस पेपर को निकाल देती हूँ। बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। और ये फ्रेंड्स इसका आंचल आप देख सकते हैं, इस तरह से ये आंचल वाली डिटेलिंग आपको मिलने वाली है। अगेन ये सिल्क साड़ी है, बनारसी सिल्क साड़ी है, जिसमें बहुत ही खूबसूरत बूटी का वर्क किया गया। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा एकदम चमकीला वाला गोल्डन नहीं है, सटल डाउन सा गोल्डन का विविंग का काम किया गया। मैं आपको एक बार अंतर दिखाती हूँ, जो मैं चमकीले वाले गोल्डन की बात कर रही थी। अब देखिए फ्रेंड्स, इसके गोल्डन में जरी वर्क में और इसके गोल्डन जरी वर्क में आपको अंतर नज़र आ जाएगा, लेकिन ये गोल्डन जरी वर्क कहीं से भी ऐसा नहीं है कि ख़राब लग रहा है। बस मैं आपको एक डिफ्रेंशिएट करके बता रही थी कि हाँ कैसा लुक आएगा, इस वजह से मैंने दिखाया कि गोल्डन जरी वर्क और डल गोल्डन जरी वर्क। इस तरह पूरी साड़ी में आपको ये जाल वर्क मिलने वाला है। आप देखिए फ्रेंड्स कितना खूबसूरत लग रहा है, बिल्कुल ना मीनाकारी जैसा काम नज़र आता है। बीच बीच में आपको कलर वाला विविंग का काम, सब कुछ विविंग का काम है, कुछ भी फॉयल प्रिंटेड नहीं है, तो उसके लिए आप एकदम निश्चिंत रहिए। और नीचे के साइड में आपको इस तरह से बॉर्डर की डिटेलिंग मिल जाती है, पूरा एकदम जाल वर्क वाला फ्लावर की डिटेलिंग मिलने वाली है इस साड़ी में। मैं आपको बैक साइड से भी दिखा देती हूँ वीविंग का, आंचल का भी दिखाती हूँ। और यहाँ पे यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आंचल पे वीविंग का काम है और यहाँ पे वीविंग का काम है, तो नीट एंड क्लीन काम है। इतना फ्लावर का वीविंग का काम किया गया, थोड़े मोड़े तो इस तरह से रहेंगे ही धागे, लेकिन ऐसा नहीं है ना कि वो एक दो ऐसे आते हैं ना बिल्कुल एकदम ता जाल जो है आपस में मिक्सअप होते हैं, अजीब सा होता है, वो बिल्कुल इरीटेट करता है, लेकिन एकदम अच्छे से वीविंग का काम किया गया है। और इस साड़ी की भी मुझे रिक्वेस्ट आई थी, तो बहुत ही खूबसूरत लग रही है देखने में, तो बहुत ही प्यारी लग रही है। और इसका जो सिल्क का फैब्रिक है ना, आ, हल्का सा मुझे लगता है ना कॉटन मिक्स है इसमें, तो कॉटन सिल्क का फैब्रिक है ये, काफ़ी अच्छा। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये फूला फूला रहेगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा कड़कपन नहीं है इस साड़ी में।
अब देखते हैं पहनने के बाद इसका लुक कैसा आता है। साड़ी की लेंथ मुझे अच्छी लग रही है, लेकिन वो तो मुझे पहनने के बाद ही मैं आपको बताऊंगी ट्राई ऑन में कि लेंथ कितनी है और चौड़ान कितनी है, कितने हाइट तक के लोगों को आने वाली है। यहाँ तक आपको ये एम्ब्रॉयडरी डिटेलिंग मिलती है, यहाँ से आपको उतना फैब्रिक प्लेन मिलता है। ब्लाउज इनका यहाँ से स्टार्ट होता है, जहाँ यहाँ बॉर्डर इतना दूर आपको ये कपड़ा प्लेन मिलता है, जो कि आप अंदर टक इन कर लेंगे आराम से। और ये आपको ब्लाउज़ का फैब्रिक मिल जाता है। ब्लाउज़ में इस तरह से बॉर्डर की डिटेलिंग है और पूरा कपड़ा आपको प्लेन मिलेगा। ब्लाउज़ के कपड़े की जो लेंथ इन्होंने रखी, एक मीटर के तक का ब्लाउज़ का फैब्रिक आपको मिलने वाला है। तो काफ़ी अच्छी लेंथ का ब्लाउज़ का फैब्रिक आपको मिल जाता है। चलिए फटाफट से इसका भी ट्राई ऑन देखते हैं कि पहनने के बाद ये कैसा लग रहा है। मैंने आपको एक चीज़ इसमें बताना भूल गई कि कितने कलर ऑप्शन अवेलेबल हैं और इसकी प्राइस कितनी है, तो फटाफट से मैं आपको वो भी बता देती हूँ। तो इसमें भी I think one two three four five five colour option available हैं। ब्लैक है, रॉयल ब्लू है, नेवी ब्लू है, रेड कलर है और पिंक कलर है। और इसकी जो प्राइस है छः सौ चार रुपये, मतलब सुपर अफोर्डेबल प्राइस में आज का सारा कलेक्शन मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। आप देखिए फ्रेंड्स, इतने कलर ऑप्शन इसमें अवेलेबल हैं और छः सौ चार रुपये में ये साड़ी आपको मिलने वाली है। बहुत ही प्यारी लग रही है। चलिए फिर ट्राई ऑन करके देख लेते हैं कि कैसी लग रही है पहनने के बाद ये।
दोस्तों आप देख सकते हैं इस साड़ी का भी पहनने के बाद लुक कैसा आने वाला है। बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है, बिल्कुल मीनाकारी जैसा काम नज़र आता है। इसे मैंने पिंक कलर के ब्लाउज़ के साथ पेयर किया, आप चाहें तो इसका इन्होंने ब्लाउज जो है डार्क नेवी ब्लू कलर का दिया, उसके साथ भी बहुत ही खूबसूरत लगेगा और लुक इसका बहुत ही अच्छा आ रहा है। आप देख सकते हैं बॉडी हगिंग मटेरियल, ऐसा नहीं है बिल्कुल फूली फूली साड़ी लग रही है और बॉडी से नहीं चिपक रही, बॉडी हगिंग मटेरियल आपको इसमें मिलने वाला है और इस तरह से ये साड़ी लगने वाली है पहनने के बाद। मुझे लुक इसका पसंद आया। इस साड़ी की जो लेंथ इन्होंने अच्छी रखी है, इस साड़ी की जो चौड़ान है फाइव फीट सेवन इंच तक के लोग आराम से कैरी कर सकते हैं, लेकिन विदाउट हील ही कर सकते हैं, जिनकी भी हाइट जो फाइव फीट सेवन इंच है। बाकी साड़ी का लुक कैसा आ रहा है आप देख सकते हैं। पीछे के साइड में पूरा जाल वर्क आएगा, बिल्कुल थोड़ा दूर आपको इतना दूर कपड़ा प्लेन मिलने वाला, जहां मैं आपको इशारा कर रही थी अभी पीछे के साइड से, तो उतना दूर बस आपको प्लेन मिलेगा, बाकी पूरी साड़ी एकदम जाल वर्क आपको मिलने वाली है।
चलिए फ्रेंड्स फटाफट से इस पार्सल को भी ओपन करके देख लेते हैं। लास्ट पार्सल है, काफ़ी छोटू सा है, देखते हैं कैसी साड़ी आई है। इसमें जो ऑर्डर किया था वही आई है या फिर कुछ गोल मोल है इसमें भी, देखते हैं। जो ऑर्डर किया था वही आई है। <laughs> और ये है फर्स्ट लुक, बहुत ही खूबसूरत सा है फर्स्ट लुक, आप इसका देख सकते हैं फ्रेंड्स। ये ब्लू कलर नहीं है, थोड़ा सा ना आ, रामा ब्लू कलर में टच है इसका, आ, जो कि कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है इसको। चलिए मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। और आज के हॉल में ना ये सबसे सस्ती साड़ी है। इसकी जो प्राइस मैं आपको बता देती हूँ और साइड में पिक्चर भी लगा देती हूँ कि मैंने यही ऑर्डर किया था। और चार सौ पंद्रह रुपये में आपको ये साड़ी मिलने वाली है और इसमें आपको फोर कलर ऑप्शन मिल जाते हैं। एक कलर जो मैं आपको शो कर रही हूँ रामा ब्लू कलर, ये पर्पल कलर है, black colour and green colour का ऑप्शन है। और चार सौ पंद्रह रुपये में आपको ये साड़ी मिलने वाली है। बहुत ही प्यारी लग रही है, देखते हैं लुक कैसा आता है पहनने के बाद और साड़ी की क्वालिटी कैसी है, लेंथ कितनी है, चौड़ान कितनी है। से इसे ओपन कर लेते हैं। इसमें मुझे नहीं लगता ना कि कुछ आंचल जैसा कुछ डिफाइन होगा, पूरी ऑल ओवर साड़ी आपको ऐसे ही मिलने वाली है। बारीक वाले सीक्वेंस का वर्क है, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स।
बहुत ही लाइट वेटेड साड़ी है। अगर आप समर में एकदम लाइट वेटेड साड़ी खोज रहे हैं ना पार्टी फंक्शन के लिए भी, तो आप इस साड़ी के साथ जा सकते हैं। एकदम इसका जो फैब्रिक है जॉर्जेट का फैब्रिक है, फैब्रिक की क्वालिटी अच्छी रखी है। पूरा इसमें ना रेशम के धागे से जो है इस पर एम्ब्रॉयडरी की गई है, हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल लाइन, छोटी छोटी सीक्वेंस, बहुत ही बारीक बारीक सीक्वेंस लगे हुए हैं। आई थिंक कैमरे में ठीक से आ पा रहा हो। बहुत ही बारीक बारीक सीक्वेंस ले, बिल्कुल झिलमिल झिलमिल जैसा लगेगा। इसे आप डे फंक्शन में भी पहन सकते हैं, नाइट फंक्शन में भी पहन सकते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है। कलर भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। इस तरह से पूरा ना थोड़ा सा प्लीटेड प्लीटेड वाला लुक आ रहा है, जबकि प्लीटेड साड़ी नहीं है, लेकिन जो इसमें बीच बीच में ऐसे ऐसे हॉरिजॉन्टल लाइनिंग बनाई गई ना, जिसकी वजह से थोड़ा सा प्लीट सा लुक आ रहा है। इस तरह से पूरी साड़ी सेम आपको ऐसी मिलती मिलने वाली। देखते हैं इसकी चौड़ान कितनी है, कितने हाइट तक के लोगों को आती है और इस साड़ी की लेंथ कितनी है। बाकी साड़ी का लुक अगर देखा जाए ना तो बहुत ही प्यारी लग रही है साड़ी, बहुत ही अच्छी लग रही है। आप देखते हैं कि पहनने के बाद इसका लुक कैसा आता है और लेनी भी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि प्राइस के अकॉर्डिंग तो क्वालिटी अच्छी लग रही है, लुक भी बहुत ही प्यारा लग रहा है अभी तो। चलिए फटाफट से इसका भी ट्राई ऑन करके देख लेते हैं।
और इस साड़ी का भी लुक आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, पहनने के बाद कैसा आने वाला है। मैंने इसे सिल्वर कलर के ब्लाउज़ के साथ पेयर किया है। बहुत ही खूबसूरत साड़ी लग रही है लुक वाइज, एकदम डे पार्टी में भी आप कैरी कर सकते हैं, नाइट पार्टी में भी कैरी कर सकते हैं। बिल्कुल झिलमिल झिलमिल सी साड़ी नज़र आने वाली, बहुत ही बारीक बारीक सी इसमें सीक्वेंस लगे हुए हैं। फैब्रिक इतना ज़्यादा लाइट वेटेड है, एकदम हवा हवाई वाला है। समर में कंफर्टेबली आप वियर कर सकते हैं। अगर आप बहुत ही लाइट वेटेड साड़ी चाहते हैं पार्टी वेयर के लिए तो इसे आप आराम से कैरी कर सकते हैं। इस साड़ी में इन्होंने ना ब्लाउज़ अलग से नहीं प्रोवाइड किया है, रनिंग ब्लाउज़ ही है, लेकिन मैं यही कहूँगी कि इसमें से ब्लाउज़ मत कट करवाइए, नहीं तो साड़ी की लेंथ काफ़ी छोटी हो जाएगी। आ, बस आप यूँ समझ लीजिए कि इसमें ब्लाउज़ इन्होंने नहीं प्रोवाइड किया, आपको अलग से ही ब्लाउज स्टिच करवाना होगा, या फिर आप ब्लू कलर में करवा सकते हैं या फिर सिल्वर कलर के साथ इसे पेयर कर सकते हैं। साड़ी की लेंथ अच्छी है, लेकिन साड़ी की जो चौड़ान है फाइव फीट फाइव इंच या फाइव फीट फोर इंच तक के लोग आराम से कैरी कर सकते हैं। उसके ऊपर वाले लोगों को ये साड़ी ऊंची होने वाली है।
दोस्तों यही तो मेरा आज का Meesho Saree Haul की वीडियो सुपर अफोर्डेबल प्राइस में Party wear saree का कलेक्शन आपको कैसा लगा है कमेंट डाउन ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना ना भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो आप जानते ही हैं क्या करना है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपका सपोर्ट बहुत ही ज़रूरी है, आपके बिना हम कुछ नहीं कर सकते हैं। तो अगर पसंद आती है वीडियोस तो प्लीज़ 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 ज़रूर सब्सक्राइब किया करिए। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय बाय, टेक केयर।